बेटी को रख सकता है वो।
हाँ, तो मैंने कब मना किया? जाती तो रही वो। वो चार तारीख को गई, वो सात तारीख को गई, वो नौ तारीख को भागी, वो पंद्रह तारीख को वापस आई मई में, फिर उन्नीस तारीख को डॉक्टर गई, इक्कीस तारीख को उसका बाप एडमिट हो गया बेलेव्यू में। वो महीने में चार बार उसको एडमिट होना ही पड़ता है। लेकिन किसी ऐसे शराबी आदमी के पास, आप समझते हो कोई बच्चा सेफ है? अपना बाप भी है तो। केसेस पेपर पढ़ते हैं आप लोग? एक मदर की तरह से सोचिए आप। एक आदमी जो बच्ची को सामने बिठा के, वो पुलिस स्टेशन में मैंने डिपॉजिट किया है, वो सुनिए आप।
लेकिन वो लड़की अगर उल्टा स्टेटमेंट दे देती है आपके खिलाफ कि नहीं मैं माँ के पास सेफ नहीं हूँ, तो कहानी पूरी घूम जाती है। ये चीज़ है।
हाँ, तो दे दिया है ना, वो तो पुलिस डिसाइड करेगी, फैमिली कोर्ट डिसाइड करेगा।
हाँ।
क्रिमिनल कंप्लेन है, इन्वेस्टिगेशन होने दीजिए। मैं तो इतना ही कह सकती हूँ कि सच सामने आ जाता है, झूठ के पाँव ज़्यादा नहीं चलते, है ना। अपने बच्चे के खिलाफ मैं क्या बोलूँ, वो ये बोली वो बोली, बचपना हो जाएगा, क्योंकि वो नहीं बोली है। अगर आप लोग पत्रकार हैं या अगर आप लोग रोज़ ऐसी चीज़ें देखते हैं तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए था कि बच्चा स्क्रिप्टेड है। रिजवान सिद्दीकी के कौन से केसेस हैं मुझे बताइए। बच्ची बाप के पास रहना चाहती, मैं मानती हूँ। देखिए, मैं भी नारी सुरक्षा के लिए, नागरिक सुरक्षा के लिए काम कर चुकी हूँ और औरतों के लिए मैं झगड़ा करती हूँ पुलिस स्टेशन में जाके, मैं खुद सोशल वर्क करती हूँ। टेक्निकल केस है, तीन हफ्ते से पास में थी, उनतीस तारीख को गई, करेक्ट है? एम आई राइट और नॉट? उनतीस तारीख को, उनतीस मई को बच्ची बाप के पास गई। किसी भी दिन सुबह दस बजे अपने बच्चे को ले जा सकता था, रात में क्यों? क्यों रात में? है बच्चे को राइट है बिल्कुल कंप्लेन करने का, बिल्कुल आप लोगों को भी जब तक रिपोर्ट नहीं आती मुझ पर शक करने का अधिकार है। पहला सवाल है, मैं बोल रही हूँ, जो बच, जो आदमी दिन रात दारू पीता है, जिसको चार बार वहाँ एडमिट होना पड़ता है, काम नहीं करता है, क्या काम करता है पूछिए, पैसे कहाँ से आ रहे हैं? मेरी बच्ची मेरे यहाँ चार बाइयाँ काम करती है, उसको हर चीज़ गर्म और फ्रेश चाहिए रहती है। आज तीन हफ्ते से बाहर होटलों का खाना खा रही है, बारिशें हो रही हैं, आप में से कितने बीमार पड़ेंगे देखिए आप। मैं डॉक्टर हूँ, अच्छी परवरिश हो रही है। सोलह साल के धारावी के लड़के को लाके नौकर रखा था उसने, जब लॉयर आई है तो लड़का निकलवा दिया है वहां से, तो मेरी बच्ची सेफ है। ये एक माँ को अगर बच्चा बिगड़ा है तो उसको दो थप्पड़ मारना गुनाह है? कौन से कोर्ट में गुनाह है? अगर बच्चे ने जो इल्ज़ाम लगाया है वो तो पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है, उस पर आप लोग कमेंट मत कीजिए, मैं भी नहीं करना चाहूँगी। Let them do the job. भाई मुझसे जो मांगा गया है मैंने पूरा आज सात दिन से मैं कोऑपरेट कर रही हूँ। अगर आपको लगता है कि उसमें अगर ज़रा सी भी मेडिकल क्लियर आया है उसका, अगर ज़रा सी भी गलती होती तो आपको लगता है थ्री ट्वेंटी एट लगाने के बाद मैं आपके सामने बैठ के प्रेस कर रही होती?
आखिरी सवाल, आखिर चाहते क्या हैं? लास्ट आखिरी सवाल आपके लिए।
मैं ये चाहती हूँ कि amitabh dayal से ये बोलना चाहती हूँ कि अगर आप मर्द हैं तो आप मुझसे आके सवाल जवाब कीजिए। एक बच्चे को, एक पंद्रह साल की बच्ची जिसकी ज़िंदगी आगे पड़ी है, उसको इस तरह का गंदा एक्सपोजर देके, उसके मेंटली उसको और हार्म करके उससे उसका जीने का मौका मत छीनिए। हर चीज़ मांगने का एक वक्त होता है। आप खुद बात करिए, मेरे बच्चे को बकरा ना बनाया जाए। और amitabh dayal से आप पूछिए, आप मुझसे पूछ रहे हैं ना, आपने पूछा भाई बाप बच्ची को अधिकार है, वो कंप्लेन अधिकार, मैंने सब मान लिया। आप मुझे बताइए, एक शराबी कबाबी जो खुद अल्कोहलिज्म के लिए चार बार एडमिट होता है, क्या ऐसे बाप के पास मेरी बच्ची सेफ है? एक ऐसा आदमी जिसके इनकम का कोई सोर्स ही नहीं है, जो ऐसी बिल्डिंग में रहता है जहाँ सिक्योरिटी नहीं है, बच्चा ऑलरेडी भटका हुआ है, क्या मेरी बच्ची सेफ है? एक ऐसी बच्ची जिसको आप कभी भी ले जा सकते थे पिछले पंद्रह सालों में, आपको एक पंद्रह साल की जवान हुई हुई लड़की अचानक से क्यों रखनी है? ये सवाल आप पूछिए उनसे। इसलिए मैंने बोला है, मैं इसलिए यहाँ आके बात नहीं कर रही हूँ कि वो डिफेम हो रहा है तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। सात साल से जिस आदमी के साथ मैं नहीं रह रही हूँ, मैं एक नहीं मैं पचास बॉयफ्रेंड रख सकती हूँ। आप लोगों को ऑब्जेक्शन है? Is it the press matter? मैं अपनी ज़ाती ज़िंदगी में क्या करती हूँ? और मेरा एक ही जवाब है, मेरा अगर चार साल से है, मेरा बाईस साल का बेटा मेरे दरवाजे के बाजू में रहता है, आप सबको पता है, पता है ना, अब तो मैं सामने आ गई हूँ, मेरा बेटा पता है ना आप सब लोगों को, किसी का भी बेटा रहने दीजिए, आप सब भी किसी न किसी के बेटे हैं। अगर आपकी माँ बच्चलन है तो सबसे पहले वॉकआउट कौन करेगा घर से? लड़का करेगा मेरा। अगर आपकी माँ चुड़ैल है तो छोटी बच्ची को डायपर बदले मेरे बेटे ने, ठीक है, उसको दूध दे के बर्फ दिया मेरे बेटे ने कि नहीं अम्मू हमारी गोरी है, ऐसी है, नौकर के हाथ गंदे, ये इतने पॉजिटिव ले नाम रखा उसने। इसने सात महीने की मैं प्रेग्नेंट थी तो अपने नोक वाले बूट से शराब पी के मेरे पेट पे लात मारी थी। डॉक्टर वीना शिंदे से जाके पूछिए, पोद्दार हॉस्पिटल जाइए पूछिए, सारे एनसी से सब जगह इसने शराब पी पी के मुझे कितना मारा है। तीन महीने की मेरी बच्ची को ऐसे फेंक रहा था, हर चीज़ पैसे के लिए, एक्सटॉर्शन के लिए, करियर बनाने के लिए, ज़बरदस्ती पैसे छीन के ये दो हज़ार में जब धुआँ बना रही थी, ये संजय मासूम को लेके पिक्चर के मेरे शेड्यूल के पैसे ऐसे उठा के बैंकॉक चला गया था। मैं स्क्रिप्ट लिखूंगा, बैंकॉक जाके कौन सी स्क्रिप्ट लिखी और कौन सी फिल्म बनाई है पूछिए इससे। अत्याचार मैंने सहे, बच्ची के लिए मैं चुप रही, बदनामी के डर से मैं चुप रही कि घर की गंध बाहर नहीं निकाली जाती। कोई भी पढ़ी लिखी औरत, इसलिए नहीं कि मैं कमज़ोर हूँ, इसलिए कि मैं जो भी अगर ये इस तरह के रिडिकुलस आज जो स्टेटमेंट्स बता रही हूँ ना कि घर की बातें बता रही हूँ, इसका असर उन बच्चों पे होगा, इसीलिए मैं इतने साल चुप थी। लेकिन अगर उसी बच्ची को इस्तेमाल करके आप मुझे कैरेक्टर असैसिनेशन करते हैं, आप मेरे पे गलत इल्ज़ाम लगाते हैं, तो मुझे आके amitabh dayal की सच्चाई बताना आज यहाँ पे मेरी मजबूरी है।
मैं कुछ ग्लोरीफाइड नहीं फील कर रही हूँ ना, मुझे इस बात का, मुझे इस बात का कोई दुख नहीं है। आपने कहानियां पढ़ी होंगी, आपके घरों में भी माँ होगी। आप चाहे चोरी करके आते हो, आप चाहे गलत काम करके आते हो, आपकी माँ क्या करती है मुझे बताइए? मारती है, सबसे पहले रोती भी वही है, थोड़ी देर में प्यार करने भी वही आती है आपको, राइट? मेरे चेहरे को देख के, मेरे पूरे कोरियोग्राफ को लेके के आपको ऐसे लगता है कि मैं किसी सी ग्रेड हिंदी फिल्म की दुष्ट माँ हूँ, सौतेली माँ हूँ मैं उसकी। उसको ऐसी ऐसी चीज़ें सिखाई। I want to stay with my biological mother, ऐसा उसने मुझे एसएमएस भेजा तो मैं बोली हे भगवान, I am her biological mother too. जो बच्चे का मेंटल स्टेटस बिगड़ा हुआ है, कौन सा जिम्मेदार बाप उसको बताता है कि ये तुम्हारा भाई नहीं है? जिसने उसको बाप की तरह पाला, भाई की तरह नहीं देखा, वो ग्यारह साल बड़ा है उससे। ये बाप कहाँ था? दो हज़ार सात में मुझ पे थ्रेट था तो मेरे पास एक गन पुलिस ऑफिसर था ड्यूटी पे, वो पुलिस ऑफिसर मुझे ले जाता था। मैं घंटों अपने ऑफिस में जाके बैठती थी जब ये था, और मेरा बेटा मुझे पीछे से दरवाज़ा खोलता था। वो हमारी कगार की लॉन्च पार्टी हुई थी, राजू कारिया जी मेरे पीआरओ थे, इनसे पूछिए क्या-क्या करना पड़ा था कि वो शराब ना पिए एंड तक। दुनिया का झोपड़पट्टी का हो चाहे करोड़पति हो, अंबानी के घर का मान लीजिए जैसे, या क्लिंटन के घर का हो, anybody who is an alcoholic, anybody who is a chronic alcoholic, substance abusing, what that person behaves is a medical science, it is uniform. ये नहीं है कि धारावी वाला आदमी अलग काम करेगा और रहेजा क्रेस्ट वाला शराबी अलग काम करेगा। सारे शराबी एक जैसे ही हरकतें करते हैं, गालियां देते हैं, मारते पीटते हैं और खून कर देते हैं। तो एक ऐसा शराबी, एक ऐसा विमेनाइजर मुझसे कहा जा रहा है, तौबा एफ ईरानी उसका केस फ्री में फाइट कर रही है। क्यों? गुडविल केसेस हम भी करते हैं, गरीबों की मदद मैं भी करती हूँ। amitabh dayal में उसने ऐसा क्या पाया कि उसका वो डिवोर्स केस फ्री में फाइट कर रही है? और ये सारा प्लान के तहत मुझे सात जून को मेरी लॉयर ने जो रिस्पॉन्ड किया, उसका ये सब प्रेस वाला कांड करके मुझे तौबा एफ ईरानी जवाब अब मेरी लॉयर को देती है कि ऐसी दुष्ट माँ के लिए, चाइल्ड वेलफेयर के लिए अब हम कस्टडी नहीं देंगे। आपको पता है, आप में से कितनों को लॉ है पता है, मुझे नहीं पता है। एक बच्ची जिसकी साइकोथेरेपी चल रही है, उसके सेशंस मिस करा के, उसको रातों रात पुलिस स्टेशन में बिठा के, ये media उसके लिए करा के, उसने कितने बड़े जिम्मेदार पेरेंट का एग्जाम्पल दिया है। मृणालिनी ने कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं की, उसने खुद किया है ना ये। उसको कस्टडी मिलेगी इसको, इसकी कमाई क्या है?
मुझे बताइए, एक जिम्मेदार बाप एक पंद्रह साल के बच्चे को तुम अपने पास रखो, माँ का कैरेक्टर असैसिनेशन क्यों कर रहे हैं? जिस लड़के का नाम ओपनली, जिस लड़के का नाम ओपनली फेसबुक पे लेके amitabh dayal बदनामी कर रहा है, मेरी आदत है बम्बई के पचास लोगों से पूछ लीजिए, मेरे बेटे के दोस्त भी मुझे दोस्त ही समझते हैं। Because I have been a paediatrician, I am good handling youth, they always discuss with me, they always talk to me. वो लड़का मुझे, क्योंकि उसको फिनेंस पता है, मुझे पैसे, मुझे पैसा पिक्चर बनाना आता है, वो अकाउंट वकाउंट मेरा दिमाग खराब हो जाता है, मुझे नहीं समझ में आता। वो टॉपर है हर चीज़ में। अगर वो बच्चा टाइम टू टाइम आके मुझे रिलीज़ के पहले मदद करता है, प्रोड्यूसर हूँ, डायरेक्टर हूँ, सब मैं काम कर रही हूँ, कभी मेरे घर में कुछ काम देख लेता है, कभी मैं अधिकार से उसको बोलती हूँ, मेरी बेटी उसको पिछले पाँच साल से राखी बांध रही है, दादू बोल रही है, उसको और मुझे इन्वॉल्व करके कंप्लेन लिखवाई। उस लड़के को सुनिए, उसका नाम भी है ना कंप्लेन में, आपके पास सब आ चुका होगा डिटेल्स। उस लड़के को आप जाइए लीलावती में पता कीजिए, 2014 नवंबर में उस लड़के को मल्टीपल स्ट्रोक्स हुए हैं, because he is very intelligent. Intelligent suppress, शांत जो लोग होते हैं उनको हमेशा ब्रेन में प्रेशर होता है, उनको हमेशा ओसीडी नाम की डिसऑर्डर होती है, जो फरहान अख्तर बार बार बोलते हैं कि I have a lot of OCD. Perfection जो आदमी चाहता है, ओसीडी अभी सत्तर अस्सी प्रतिशत लोगों को कॉमन है, एज अ डॉक्टर मैं नॉलेज दे रही हूँ। उसने उसको राखी बांधी, उसने उसको बच्चे की तरह देखा। स्टेटमेंट भी जब वो देने गया था कल, वो रो रहा था, जब भी अमृता का नाम आता वो रो रहा था। उसके चौहान है, चौहान न्यूरोसर्जन है, लीलावती में जाके पता करिए, तीन स्ट्रोक हुए थे उसको, तीन क्लॉट हुए थे, मिरेकुलसली बचा है क्योंकि बहुत बड़े घर का लड़का है। ये, ये जो पंद्रह दिन से उसके दिल पे जो प्रेशर हो रहा है ना, अब वो मर गया ना, इसकी जिम्मेदारी amitabh dayal लेगा। वो तो बच्ची नादान है, बच्ची को क्यों बोल रहे हो, बच्ची की स्क्रिप्ट ही नहीं थी। रिजवान सिद्दीकी लेगा? ये गिल्ट में कौन मरेगा? मैं, कि मैंने किसी को बोला चल आके बच्चे मेरी मदद कर दे, मेरा ये कर दे, मेरा वो काम कर दे। आपने एक नाम पकड़ा, आपने एक नाम पकड़ा, वो तो और कुछ भी बोलेगा। उसने तो मुझे जो धन, धमकियां दी है उसमें उसने पच-, बीस पच्चीस पिछले मेरी फिल्म में जिन्होंने मेरी लिरिक्स लिखी इरशाद कामिल, उनका नाम ले लिया। फिर उसने एक नाम ले लिया किरण साही, तो मेरी लॉयर मुझे पूछती है किरण साही कौन है, मैंने कहा वो मेरा प्रोडक्शन देखता था पिछली फिल्म में। मेरी लॉयर बोलती पागल है ये आदमी, क्या कर रहा है, ये कैरेक्टर मेरा क्या उछालेगा, क्योंकि इसके पास है ना दम ही नहीं है, क्योंकि एक कमज़ोर ये आदमी नहीं है। एक आदमी इस तरह से बिहेव नहीं करता है जिस तरह से वो कर रहा है। इंटिमिडेट करना, थ्रेटन करना, इमोशनल ब्लैकमेल करना, अब्यूज करना, एक्सटॉर्ट करना और डिफेम करना, ये मोडस ऑपरेंडी है amitabh dayal का। इसमें मैं बारह साल विक्टिम रही, इसमें मैं बारह साल विक्टिम रही। बच्चे बड़े हो रहे थे, इतनी गंदी न्यूज़ मेरे पास आई, मैंने घर बदला, इंद्रलोक में था, घर चेंज किया, गाड़ियाँ चेंज की। मैंने कहा मेरे बच्चे वहीं घूमते, मैकडी में जाते, बोलेंगे ये इस गाड़ी में तो ये होता है, ऐसी क्या, कौन सी औरत नहीं जो नहीं घूमती।
इसलिए मैंने ये सब किया है। सबको बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड है, मैंने किस वक्त इंद्रलोक बेचा है, मैंने किस वक्त रहेजा क्रेस्ट में आई हूँ। अब मुझे एक जिम्मेदार चैनल की तरह, एक जिम्मेदार पत्रकार की तरह, एक जिम्मेदार, सबके घर में लड़कियां हैं, सबके घर में बहनें हैं, माएँ हैं, बहुत अत्याचार सब पे होता है। मैं कोई अत्याचारी अबला बोलकर आपके सामने नहीं आई हूँ। प्लीज़ सिजलिंग न्यूज़ चलाने के लिए गलत तरीके से स्टोरी को मत एडिट कीजिए। मैं जो कहना चाह रही हूँ वो शायद आप लोगों की समझ में आ गया होगा, आपके एडिटर्स की भी समझ में आ गया होगा। तो जो असली बात है, motive behind the last week's complaint is this. और जो amitabh dayal की हरकतें हैं, अब एफआईआर दर्ज होगा ना, प्लीज़ पुलिस स्टेशन आइए और ज़रूर छापिए मेरा इंटरव्यू। फिर एफआईआर सिर्फ इसलिए मत छापिए क्योंकि कोई बच्चा है और आपको बड़ी इंटरेस्टिंग सी सिजलिंग स्टोरी मिल गई है। एफआईआर तो कल भी होगी, मैं देखती हूँ आप सब आएंगे वहाँ और छापेंगे बिल्कुल न्यूज़। बात की सच्चाई को जानिए, एक बच्ची की ज़िंदगी को ख़तरे में मत आने दीजिए। कल आपको ऑर्डर आ जाएगा, अब वो बच्चा कभी media में आके इंटरव्यू नहीं देगा, ये उसकी सेफ्टी के लिए है। तो आप विलन को हीरो मत बनाइए और एक जिम्मेदार माँ को, अब मैं नाम नहीं लेना चाहती किसी एक्ट्रेस का, मुझे वो पुराने फिल्मों वाली चुड़ैल माँ मत बनाइए, मैं उसकी रियल मदर हूँ। वो बच्ची समझती नहीं है। I am her biological mother. नौ महीने पेट में रखा है और पंद्रह साल की खूबसूरत लड़की उसे बनाई है, बहुत बहुत अच्छे संस्कार दिए हैं, बच्ची बहुत अच्छी है।